B.COM-III PAPER FIRST, PAPER TITLE PROJECT PLANNING AND BUDGETARY CONTROL. आज का टॉपिक है परियोजना अभिज्ञान या परियोजना की पहचान। परियोजना की पहचान में परियोजना का अवलोकन कर, करके उसकी जानकारी हासिल, जानकारी प्राप्त करना अभिज्ञान होता है। एक परियोजना की पहचान जैसे किसी व्यक्ति की खूबियों की पहचान करते हैं, उसकी विशेषताओं की पहचान हो करते हैं, वैसे ही इसमें एक परियोजना की पहचान में उसके होने वाले फायदे और आने वाली कठिनाइयों के बारे में जानकारी लेते हैं। इसमें परियोजना का, परियोजना की पहचान का अर्थ, अर्थ है परियोजना अभिज्ञान या परियोजना की पहचान आंतरिक एवं बाहरी प्रतिबंधों को ध्यान में रखते हुए संभावित अवसरों का पता लगाने एवं ऐसे अवसरों के लक्षणों के विकास की दृष्टि से आर्थिक समकों के संग्रहण, संकलन एवं विश्लेषण से संबंधित प्रक्रिया को परियोजना अभिज्ञान का कहते हैं। परियोजना अभिज्ञान एक परियोजना को परियोजना को पहचानने की एक परियोजना को पहचानने का तरीका होता है। इसमें विभिन्न प्रकार के विधियों और विश्लेषण करके अभी पहचान की जाती है, परियोजना की पहचान की जाती है। अब परियोजना अभिज्ञान के जो चरण है वो निम्न है। विचारों का सर्जन पहला है जो विचारों का सर्जन अथवा खोज। परियोजना में जो पहला पॉइंट होता है और वो महत्वपूर्ण पॉइंट है वो है परियोजना विचारों का सर्जन, यानी परियोजना विचारों की खोज अनेक आंतरिक एवं बाह्य स्रोतों से की जा सकती है, जिसमें निम्न सम्मिलित होते हैं। एक है अवलोकन।
अवलोकन परियोजना को अवलोकन करके भी उसकी पहचान की जा सकती है। इसमें ये इसमें किसी उदाहरण के तौर पर किसी वस्तु या सेवा की कमी किस एक बड़े उद्योग के विकास का कारण बन सकती है, जो उस वस्तु या सेवा की कमी की आपूर्ति कर सके। विद्यमान प्रक्रियाओं प्रक्रियाओं का अवलोकन कभी कभी नए अवसरों एवं विचारों का भी जन्म दे सकती है। दूसरा है विद्यमान उद्योगों के निष्पादन का विश्लेषण। जो उद्योग वर्तमान में होते हैं, जो उस टाइम मौजूद होते हैं, उनको वो किस प्रकार से उद्योग अपना लाभ लाभ दिखाते हैं, लाभ लेते हैं या लाभ कमाते हैं, उसका विश्ल, उसका विश्लेषण करते हैं। इसमें विभिन्न उद्योगों की क्षमता, उपयोग की जाँच, अधिक विनियोग के बारे में सूचनाएँ उपलब्ध कर, सूचनाओं उपलब्ध करवा के उसका विश्लेषण करते हैं। विभिन्न, तीसरा है विभिन्न उद्योगों के निवेशों और उत्पादनों का विश्लेषण। इसमें जो उद्योग विभिन्न प्रकार के उद्योग होते हैं, उनके निवेशों और उत्पादनों का विश्लेषण किया जाता है। चौथा है आयात एवं निर्यात का विश्लेषण। इसमें कई वर्षों के आयात और निर्यात के समकों का विश्लेषण किया जाता है और उससे सम योजना को तैयार करने में बहुत मदद, बहुत सहायता हो, मिलती है। पांचवा है रुग्ण इकाइयों को पुनर्जीवित करने की संभावना की को खोजना। उद्योगों में रुग्णता आ जाती है, जैसे उद्योगों में घाटा हो जाना, उद्योगों की कार्य क्षमता में कमी हो जाना, जिससे उद्योग बीमार पड़ जाते हैं।
जिससे उद्योग बीमार पड़ जाते हैं और वो बंद हो जाते हैं या बंद होने के कगार पर आ जाते हैं। इन इकाइयों को सुदृढ़ प्रबंध कार्यशील पूंजी के अतिरिक्त के कार्यशील पूंजी के रूप में अतिरिक्त धन का विनियोग अनुपूरक निवेशों द्वारा पटरी पर लाया जा सकता है। रुग्ण इकाइयों को लेना बुरा विचार नहीं है, जहाँ गर्भावधि गर्भावधि के लिए इंतज़ार किए बिना लाभ कमाया तथा संसाधनों को बेकार होने से बचाया जा सके। छठा है व्यापार एवं पेशेवर पत्रिकाएँ। परियोजनाओं का सर्जन करने के लिए व्यापार एवं पत्रिकाएँ, पेशेवर पत्रिकाएँ का उपयोग भी किया जा सकता है। ये पत्रिकाएँ पेशेवर संगठनों के प्रतिवेदन अभिलेखों द्वारा प्रदत्त सांख्यिकी एवं सूचना से सूचना से पराये अवसरों की जानकारी देती है, जिससे विनियोग अवसरों में विकसित किया जा सकता है। शोध संस्थाओं की बुलेटिन। शोध संस्थाओं की बुलेटिन से भी किसी योजना का सृजन कर सकते हैं। इसके लिए शोध संस्थाओं से आगे पत्र व्यवहार करना पड़ता है। योजना प्रपत्र, आठवां अपना है योजना प्रपत्र। योजना प्रपत्र से योजना को बनाने में बहुत बड़ी मदद मिल, सहायता मिलती है। योजना पत्र प्रपत्र देश की विद्यमान आर्थिक दशा का विश्लेषण करता है तथा संपूर्ण नियोजन प्रयासों में सार्थक होने वाले विनियोजन अवसरों को इंगित करता है, जिससे योजना बनाने में बहुत सहायता मिलती है। व्यापार मेले तथा प्रदर्शन अपना नौवां पॉइंट है, वह व्यापार मेले एवं प्रदर्शनियाँ। अगला है वित्तीय संस्थाओं एवं विकासात्मक एजेंसियों के सुझाव। इन सुझावों के द्वारा भी एक योजनाओं का सृजन या खोज करने में हमें सहायता मिलती है। ये संस्थाएँ एक योजना बनाने में इस प्रकार मदद करती है, अपने सुझाव और मार्गदर्शन देती है।
और ये योजनाएँ औद्योगिक विकास की, विकास का भी अध्ययन करती रहती है समय समय पर, जो योजना बनाने के लिए उपयोगी होते हैं। बी पॉइंट है, वो है स्वोट स्वोट विश्लेषण या S W O T analysis. इसमें एस का मतलब स्ट्रेंथ यानी शक्ति, दूसरा है वीकनेस यानी कमजोरी, तीसरा है अपॉर्चुनिटी यानी अवसर, और चौथा है थ्रेट यानी धमकी। इनके लिए प्रयोग, शब्द प्रयोग किया जाता है। शक्ति तथा अवसर और न्यूनतम कमजोरियों धमकियों के चयन करने का एक संगठन द्वारा किया गया सुविचारित एवं योजनाबद्ध प्रयास है। इस प्रकार ये व्यावसायिक संस्था का तुलनात्मक शक्तियों तथा कमजोरियों और दूसरी ओर पर्यावरणीय अवसरों एवं धमकियों जिनका एक संस्था द्वारा मुकाबला करने की संभावना है का विश्लेषण एवं विश्लेषण किया जाता है। अगला है पर्यावरण अनुसरण। पर्यावरण में पर्यावरण का अनुसरण करने के लिए व्यावसायिक वातावरण को छह क्षेत्रों में विभाजित किया जा सकता है। पहला है आर्थिक क्षेत्र। आर्थिक क्षेत्र में अर्थव्यवस्था की दशाएँ, संपूर्ण विकास दर, क्षेत्रीय विकास दर, चक्रीय उच्चावचन, मुद्रा स्फीति की दर आदि आते हैं। दूसरा है राजकीय क्षेत्र। इसमें औद्योगिक नीति, राजकीय कार्यक्रम, योजनाएँ, कर साख ढांचा, सहायता प्रेरणा तथा छूटें आदि आती है। तीसरा है प्रौद्योगिकीय क्षेत्र। इसमें प्रौद्योगिकी तथा संभावित हस्तांतरण, उद्योग स्तर पर ग्रहणशीलता की मात्रा आदि आते हैं। चौथा है सामाजिक जननांकीय क्षेत्र। इसमें जनसंख्या प्रवृत्तियाँ, आय विवरण, स्त्री रोजगार की दशाएँ आती है। प्रतिस्पर्धा क्षेत्र। इसमें उत्पादों में एकरूपता तथा भिन्नता की मात्रा, प्रवेश बंधन, गुणवत्ता, मूल्य अपील, कार्यात्मक निष्पादन के संदर्भ में स्थानापन्नों से तुलना, विपणन नीतियों एवं व्यवहार।
आते हैं। फिर छठा आपूर्तिकर्ता क्षेत्र, कच्ची सामग्री तथा निर्मित माल दोनों में निवेश लागत की संभावनाएँ, उपलब्धता, शक्ति लागत की उपलब्धता तथा वित्त लागत की उपलब्धता आपूर्तिकर्ता क्षेत्र में आते हैं। ये सारे पर्यावरण से, आर्थिक पर्यावरण से संबंधित पॉइंट है जो आर्थिक पर्यावरण को प्रभावित करते हैं। इन, इनका भी इस योजना में बनाने में बनाते हुए इसका ध्यान रखना पड़ता है इसको। फिर है निगमीय मूल्यांकन। निगमीय मूल्यांकन में विपणन एवं वितरण क्षेत्र, उत्पादन एवं परिवार परिचालन क्षेत्र, शोध एवं विकास क्षेत्र, निगमीय संसाधन तथा कार्मिक क्षेत्र, वित्त एवं लेखांकन क्षेत्र आदि का मूल्यांकन करके एक योजना को बनाने तैयार की जाती है। फिर है प्रारंभिक समीक्षा। प्रारंभिक समीक्षा इस प्रक्रिया में पूरी योजनाओं का मूल्यांकन किया जाता है। इसमें अलाभप्रद विचारों का त्याग कर कर दिया जाता है। सर्व और सर्वोत्तम एवं संभावित विचार का चयन करने की दृष्टि से परियोजना विचार परियोजना विचार का मूल्यांकन किया जाता है, जिसको प्रारंभिक समीक्षा के नाम से जाना जाता है। यह समीक्षाएँ निम्न निम्न मापदंडों के द्वारा की जा जाती है। उद्यमी के साथ संगतता, राजकीय नियमों तथा प्राथमिकताओं के साथ संगतता, निवेशकों की उपलब्धता, बाजार के पर्याप्तता, परियोजना लागत, परियोजना में सम्मिलित जोखिम आदि आदि इसमें आदि का मूल्यांकन किया जाता है। फिर सर्व, सर्वोत्तम परियोजना विचार का चला, चलन।
इसमें परियोजना चयन वहाँ प्रारंभ होता है जहाँ परियोजना अभिज्ञान समाप्त होता है, अर्थात प्रारंभिक समीक्षा के पश्चात सर्वाधिक उपयुक्त विचार का अंतिम रूप से चयन करके एक संस्था में परिवर्तित कर दिया जाता है। अब इससे जो प्रश्न बनते हैं वो है, परियोजना अभिज्ञान को परिभाषित कीजिए। दूसरा, स्वोट स्वोट एस डब्ल्यू टी विश्लेषण का क्या है? तीसरा है, परियोजना अभिज्ञान प्रक्रिया को समझाइए।